हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज मैं लेकर के आया हूँ क्या क्या IMPORTANT TOPICS हैं आपको ध्यान में रखने हैं अपने IIT-JAM की प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि आपके एग्ज़ाम्स बहुत नज़दीक हैं। अब आपके एग्ज़ाम्स फरवरी में हैं और आपके पास फ़िलहाल आज भी अगर हम देखें तो लगभग कंप्लीट तीन महीने का टाइम आपके पास है। इन तीन महीनों में इन IMPORTANT TOPICS पे कुछ खास ध्यान दिया जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। तो ये IMPORTANT TOPICS क्या हैं आपको मैं बताता हूँ। पहले बात तो IIT-JAM STATISTICS, ये जो टॉपिक है बेटा आपका IIT-JAM STATISTICS, वास्तव में तो ये टॉपिक है MATHEMATICAL STATISTICS, MS कहलाता है ये, MS MATHEMATICAL STATISTICS है, है ना। तो इसकी बात कर रहा हूँ मैं आपको, देखिए ध्यान से। जो पूरा कोर्स है बेटा, this entire course is divided into two parts, mathematics and statistics. तो पिछले कुछ टाइम से mathematics thirty percent of all, लगभग अगर आपके पास सिक्सटी क्वेश्चन आ रहे हैं तो सिक्सटी में से एटीन क्वेश्चंस आपके लगभग मैथमेटिक्स में हैं और फोर्टी टू क्वेश्चंस आपके स्टैटिस्टिक्स के हैं, क्योंकि आपके सिक्सटी क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो एटीन क्वेश्चन मैथमेटिक्स के हैं और फोर्टी टू क्वेश्चन स्टैटिस्टिक्स के हैं। लगभग ऐसा भी वो देखा गया है पेपर के अंदर स्टूडेंट्स ट्वेंटी और फोर्टी भी देखा गया है। तो ये अप्रॉक्सीमेट है, एग्जैक्टली नहीं है बिल्कुल भी। आप बोलेंगे कि सर एग्जैक्टली थर्टी मार्क्स का ही मैथ्स होना चाहिए या एग्जैक्टली सेवेंटी मार्क्स का ही स्टैट्स होना चाहिए, ऐसा ज़रूरी नहीं है, इसके आसपास रहेगा। अब बात करते हैं मैथमेटिक्स की। मैथमेटिक्स में ये जो आपका टेन टू ट्वेल्व मार्क्स का है आपका ये linear algebra ten to twelve marks का आता है आपका। Reanalysis twelve to sixteen marks का आ रहा है स्टूडेंट, जो मैंने देखा है अभी लेटेस्ट ट्रेंड के अकॉर्डिंग। और आपका integral calculus four to six marks का आ रहा है बेटा, है ना। तो ये जो है मैथमेटिक्स के टॉपिक्स हैं। इंटीग्रल कैलकुलस में आपके पास डबल इंटीग्रल है, ट्रिपल इंटीग्रल है, जो कि बहुत ईजी टॉपिक्स हैं। और यहाँ पर जो डबल और ट्रिपल इंटीग्रल है बेटा, ट्रिपल डबल इंटीग्रल जो है वो आपका स्टैट्स में भी कवर होता है बेटा। तो डबल इंटीग्रल ये स्टैट्स में भी काम आएगा आपको। तो कैलकुलस तो करना ही करना है क्योंकि दोनों जगह काम आएगा। और बात रही रीएनालिसिस के, रीएनालिसिस के अंदर बेटा आपके पास सबसे इंपॉर्टेंट है सीक्वेंस सीरीज। अगर आप रीएनालिसिस की तैयारी विवेकानंद सर के साथ कर रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि पूरा मैथमेटिक्स में अगर मान लो आपका थर्टी मार्क्स का मैथमेटिक्स है तो आपको टारगेट करना चाहिए twenty two to twenty eight marks आपका ईजिली टारगेट होना चाहिए, क्योंकि विवेकानंद सर जो प्रिपरेशन आपको कराते हैं वो मैथमेटिक्स के स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग कराते हैं।
हाँ जी, तो जब आप मैथमेटिक्स वालों के हिसाब से प्रिपरेशन करते हो तो आपका प्रिपरेशन का लेवल बहुत हाई हो जाता है बेटा। तो ये सबसे बड़ा वीक पॉइंट है statistics वाले बच्चों का। तो statistics वाले बच्चे क्या करते हैं, वो statistics पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, मैथमेटिक्स पे नहीं देते। अगर वो विवेकानंद सर के साथ मैथमेटिक्स पे ध्यान देंगे तो उनका यहाँ पर मिनिमम 20 टू 25 मार्क्स मिनिमम बोल रहा हूँ, इस इंटरवल में आएंगे ही आएंगे उनके हमेशा। तो आप, मैं सेफ साइड पे 20 मार्क्स लेके चलता हूँ जो बच्चा स्कोर कर सकता है, जो विवेकानंद सर से पढ़ रहा है बिना किसी गलती के, आराम से 20 मार्क्स स्कोर कर सकता है। शॉर्ट शॉर्ट आप आराम से 20 तो बड़े आराम से, एक एवरेज बच्चा भी 20 करेगा और किसी ने थोड़ी मेहनत की हुई है तो वो आराम से 25 कर लेगा। हाँ जी, तो let us take, अभी यहाँ से आइडिया लेके चलते हैं कि एवरेज और गुड स्टूडेंट में मेरे को लगता है कि 20 और 25 यहाँ फ़र्क आ गया 5 नंबर का पहले। फिर बच्चे कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। अब आते हैं बात statistics की। हाँ बेटा, क्योंकि जब से 70% हुआ है तो जो 10% पहले 40-60 रेशो थी, जो 10% बढ़ा है वो statistics में बढ़ा है। तो statistics में भी वो इस पोर्शन को काफ़ी बढ़ा रहा है बेटा। पिछली बार पेपर में देखा गया ऑर्डर स्टैट्स बहुत आया था आपका, तो लगभग 20 टू 30 मार्क्स का जो आ रहा है आपका वो रैंडम वेरिएबल और जॉइंट रैंडम वेरिएबल आ रहा है। हाँ बेटा, तो रैंडम वेरिएबल आसान टॉपिक है, लेकिन इसमें बहुत सारे पार्ट्स हैं बेटा। रैंडम वेरिएबल को सिर्फ बच्चे सोचते हैं कि पीडीएफ सीडीएफ है या सिर्फ डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल है, तो please focused on mixed random variable here, mixed पे फोकस जरूर करें। तीसरा focused on transformation here, transformation पे भी फोकस करें यहाँ पर थोड़ा सा। और मीन वेरिएंस तो सबको पता ही है, कुछ प्रॉपर्टीज भी हैं, वो सब ध्यान रखें। और जब बात आती है joint random variable, please joint random variable का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है मेरे बेटा वो बाईवेरिएट यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन है। Bivariate uniform, yes, bivariate uniform distribution, इसका खास ध्यान रखा जाए। और पिछली बार ऑर्डर स्टैट्स पे बहुत क्वेश्चन आए थे, है ना, ऑर्डर स्टैट्स बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। डबल, डबल एक्सपेक्टेशन या डबल एक्सपेक्टेशन वाला टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बन सकते हैं। मैंने कुछ पेपर्स में ये भी देखा है बेटा, compound form, yes compound form पे भी क्वेश्चन देखे हुए हैं और बच्चे पहचान नहीं पाते कि कंपाउंड फॉर्म है। कई बच्चों को तो ये तक आइडिया नहीं होता कंपाउंड फॉर्म होती क्या है, जबकि इसमें मैंने जैम में नहीं, गेट में भी, नेट में भी, हर जगह क्वेश्चन देखे गए हैं। उस पर भी लगभग 2 मार्क्स का एक क्वेश्चन देखा गया है हमेशा। नहीं देखो, बाकी क्वेश्चंस तो आपको पता है, जो इजी क्वेश्चन होगी उनकी इंटीग्रेशन लेवल या कैलकुलेशन टफ होगी, लेकिन जो टफ क्वेश्चन होंगे वो स्मार्ट क्वेश्चंस होंगे, वो आप डायरेक्टली सिर्फ अगर आपको अच्छा आइडिया है, अच्छी प्रैक्टिस है तो डायरेक्टली कर पाएंगे आप। तो 20 टू 30 मार्क्स का आपका रैंडम वेरिएबल और जॉइंट रैंडम वेरिएबल है स्टूडेंट्स यहाँ पर।
बात करते हैं probability, probability distributions, 12 to 18 marks. Yes, so probability में बेटा conditional probability is very very important topic. Under this conditional probability Bayes theorem also come, तो ये टॉपिक ज़रूर कवर करें सारे बच्चे, इस पे क्वेश्चन आते ही आते हैं हमेशा, राइट। प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशंस के अंदर yes we have seen questions on uniform, बच्चे पहचान नहीं पाते हैं यूनिफॉर्म भी है कि नहीं है। कॉन्टिन्यूस यूनिफॉर्म पे बहुत क्वेश्चन है, एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन पे काफ़ी क्वेश्चंस हैं यहाँ पर, राइट। आपके नॉर्मल पे भी क्वेश्चन बहुत देखने के आए हैं, नॉर्मल या स्टैंड नॉर्मल पे, राइट, गामा डिस्ट्रीब्यूशन पे, है ना। तो ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन पे अगर रही सीएलटी बात, यस सीएलटी पे एक क्वेश्चन जरूर आएगा आपका सेंट्रल लिमिट थ्योरम पे, यस। कन्वर्जेंस कम से कम 2 से 3 क्वेश्चन रहते हैं, 2 से 3 क्वेश्चन कन्वर्जेंस पे रहते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कन्वर्जेंस में आपका weak law of large numbers, small law of large numbers, Khintchine's theorem, ये सब टॉपिक हम कवर करते हैं अपने। और बल्कि आपको इतना डिटेल में नहीं, शॉर्टकट ट्रिक्स है भी आप आराम से ये पूरे के पूरे मार्क्स स्कोर कर सकते होते हैं। हाँ जी बेटा, तो प्लीज़ जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं 2023 के लिए वो इन टॉपिक्स पे फोकस ज़रूर करें। कन्वर्जेंस बहुत इंपॉर्टेंट है और मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है, जैसा मैंने ट्रेंड देखा है सी एस I R net में या गेट के एग्जाम्स में या आई एस आई में, तो कन्वर्जेंस एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कवर करता है बहुत सारा पार्ट आपका। या चेबिशेव्स इनइक्वालिटी है, इनइक्वालिटी में भी क्वेश्चन आता है, मार्कोव इनइक्वालिटी है बेटा, इसमें भी एक क्वेश्चन हमेशा रहता है एग्जाम के अंदर। तो कुछ शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं जो हमेशा रहते रहते हैं, जो आपको दिखेंगे हमेशा। तो मैंने आपको प्रोबेबिलिटी बता दिया, डिस्ट्रीब्यूशन बता दिया, सेंट्रल लिमिट थ्योरम बता। सेंट्रल लिमिट थ्योरम पे खास तौर पे ध्यान दिया जाए जहां पर कॉन्टिन्यूटी करेक्शन लगती है, डिस्क्रीट वाला क्वेश्चन जहां पर आपकी कॉन्टिन्यूटी करेक्शन लगेगी। हाँ जी, कन्वर्जेंस के अंदर किंचिन्स थ्योरम बहुत यूज होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और कन्वर्जेंस के कुछ अच्छे टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिसकी मदद से बड़े आराम से आप क्वेश्चंस को कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से हाँ ये 12 टू 18 मार्क्स हैं यहाँ पर। अब बात करते हैं सैम्पलिंग एंड एस्टिमेशन। मुझे थोड़ा इजी लगता है टॉपिक सैम्पलिंग एंड एस्टिमेशन, क्योंकि इसमें कितनी वेरिएट वैरायटी करेगा वो कुछ ना कुछ तो आप कर ही पाएंगे। मुझे नहीं लगता इसमें बच्चे जिनको अच्छा कॉन्सेप्ट क्लियर है सैम्पलिंग के या डिस्ट्रीब्यूशंस के रिलेशंस अच्छे से पता है, उसको यूज़ करना आता है, बस उसी को ट्विस्ट एंड टर्न करते हैं वो लोग ज़्यादा। देखो ना, कंफ्यूज तो करने की कोशिश करेंगे तो वेरिएबल्स चेंज करेंगे या नोटेशंस चेंज करेंगे या कुछ ना कुछ नया इक्वेशन बनाएंगे, है ना। और एक सबसे बड़ी विडंबना ये है स्टूडेंट्स कि स्टैटिस्टिक्स के फील्ड के अंदर हमारे पास बहुत सारे प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस नहीं है, वही क्वेश्चंस हैं या तो जो नेट के एग्जाम में आ गए, जो गेट में आ गए या जैम में आ गए, वही क्वेश्चंस हैं। बाकी मास्टर्स के, बी एच यू के और बाकी क्वेश्चंस बड़े कॉमन से लगते हैं, ईजी लगते हैं, उनका ये लेवल नहीं मिलता है। और अगर आप सी एस आई नेट के क्वेश्चंस बात करेंगे, सी एस आई नेट के क्वेश्चन ज़्यादा मार्क्स के होते हैं, 3 टू 4.75 मार्क्स, तो वो काफ़ी सारे क्वेश्चंस उसमें से सूट नहीं करते हैं, अ, IIT-JAM के लिए। हाँ जी, काफ़ी करते हैं, काफ़ी नहीं करते हैं। तो ओवरऑल मैंने देखा गया बहुत अच्छी बुक नहीं है, पर still if you practice questions which we have given you और in the class, सेशंस जो भी हम असाइनमेंट्स देते हैं उनको डिस्कस करेंगे तो आप ये कवर कर पाएंगे। एस्टिमेशन, एस्टिमेशन का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक एस्टिमेशन में, पॉइंट एस्टिमेशन में C R L B, Cramer Rao lower bound या आपका, अ, सफिशिएंट स्टैटिस्टिक्स या कंसिस्टेंसी, राइट, या M U M V U E, uniform minimum variance unbiased estimator. तो ये लॉन्ग मेथड से नहीं, शॉर्ट मेथड से हम कर सकते हैं इन सब चीज़ों को। हाँ जी, शॉर्ट मेथड से निकाल सकते हैं इन सारे क्वेश्चन। तो टेन टू ट्वेंटी मार्क्स का है बेटा। सैम्पलिंग मैंने आपको बताया, सारा डी एफ और काई स्क्वायर है, उनका रिलेशन बीटा से है, गामा से है, वो सारा रिलेशन डिस्कस करना है, एक्सपोनेंशियल से, राइट, और क्या क्या डिस्ट्रीब्यूशन बन सकते हैं। एस्टिमेशन में method of moments, M L E method है आपके पास, बायस्ड, अनबायस्ड, है ना, unbiased estimator, biased estimator, mean square error बड़ा अच्छा टॉपिक है एक, तो मीन स्क्वायर एरर को शॉर्ट मेथड कन्वर्जेंस भी यूज़ करते हैं वहाँ पर हम लोग, सफिशिएंसी, कंसिस्टेंसी, है ना, तो ये सारे टॉपिक हम लोग कंप्लीटनेस, ये सब कवर करते हैं। टेस्टिंग एंड कॉन्फिडेंस, यस बच्चे यहाँ पर बहुत स्ट्रगल करते हैं, ये बहुत अच्छा टॉपिक है, बच्चे ज़्यादा अच्छे क्वेश्चंस क्योंकि बच्चों को मिलते नहीं है तो बच्चे कर नहीं पाते हैं। टेस्टिंग एंड कॉन्फिडेंस इंटरवल पे मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो मैंने नेट के एग्जाम से जुड़ा निकाले हैं या गेट से निकाले हैं इस बार बच्चों को प्रैक्टिस कराने के लिए, तो ये आप वहाँ से कर सकते हैं। कॉन्फिडेंस इंटरवल में काई स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन का क्वेश्चन ज़रूर आता है हमेशा, काई स्क्वायर पे क्वेश्चन ज़रूर रहता है हमेशा, और काई स्क्वायर में वन टेल या राइट टेल या लेफ्ट टेल का क्वेश्चन तो ज़रूर रहता है कॉन्फिडेंस इंटरवल के अंदर। और या फिर मैच करना कि वन माइनस अल्फा के बराबर लाने वाला क्वेश्चन, हाँ। और रही टेस्टिंग के बाद, टेस्टिंग में type one type two error, yes, power of test, type one type two error, power of test, likelihood ratio test बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लाइकलीहुड रेशियो टेस्ट, हाँ जी, क्रिटिकल रीजन निकालने का टेस्ट, हाँ जी, तो ये सारे क्वेश्चंस हम यहाँ कर सकते हैं। हाँ जी, जनरली यहाँ पर हमारे कोर्स में पैरामीट्रिक टेस्ट ही आते हैं बेटा। पैरामीट्रिक टेस्ट मतलब हम पैरामीटर्स की टेस्टिंग करते हैं, जैसे कि म्यू की करते हैं, सिग्मा की करते हैं, थीटा की करते हैं, लैम्डा की करते हैं। तो थीटा को प्रोपोर्शन बोलते हैं, लैम्डा को पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन का parameter, sigma standard deviation है, म्यू मीन है, या difference of mean, ratio of variances, F test, T test, chi square test, standard normal test, ऐसे बहुत सारे टेस्ट हैं हमारे पास। और एक कॉन्सेप्ट है बेटा पी वैल्यू, वो समझना बहुत ज़रूरी है, what is P value is. तो टेस्टिंग एंड कॉन्फिडेंस इंटरवल के अंदर ये सारे टॉपिक्स आपके आते हैं। तो students, those who are preparing for JAM 2023, we are starting our crash course, जो कि हम स्टार्ट कर रहे हैं crash course from Tuesday, right, Tuesday से स्टार्ट कर रहे हैं विद अ न्यू टॉपिक, जिसकी फीस है सिक्स थाउजेंड रुपीज़। इस क्रैश कोर्स की ड्यूरेशन है टिल एग्ज़ाम, आपके एग्ज़ाम तक चलेगा क्रैश कोर्स। इस क्रैश कोर्स के अंदर हम टेस्ट सीरीज़ आपको देंगे, पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ देंगे बेटा आपको हम। इसके अंदर पूरा कोर्स, कोर्स कराएंगे, क्लासेस देंगे, पूरे टेन ईयर कराएंगे, पूरी टेन ईयर का टेस्ट एंड डिस्कशन कराएंगे, टेड सीरीज़ कराएंगे इसके अंदर हम लोग, और आपको असाइनमेंट्स एंड नोट्स भी देंगे, असाइनमेंट एंड नोट्स।
तो please like and subscribe our channel. और इस क्रैश कोर्स को इस ट्यूसडे से, जो कमिंग ट्यूसडे है, आज आपका फ्राइडे है, कल सैटरडे, परसों Sunday, Monday and then Tuesday. Tuesday से क्लास स्टार्ट है, लगभग फोर थर्टी टू सेवन है for statistics. It's offline online both classes you can attend, किसी भी फॉर्मेट में आप अटेंड कर सकते हैं। तो right student, thank you very much for your time. और अगर आपको और भी डिटेल में जानना है तो आप वन टू वन आप लिख सकते हैं हमारे को। सो IIT-JAM mathematical statistics के लिए मैं मनीष मलिक मैथमेटिक्स पोर्शन कराता हूँ और विवेकानंद सर कराते हैं आपको statistics. M A M S हम दोनों की तैयारी कराते हैं। Right, thank you very much.